ये नुस्खा बालों का झड़ना, सर का गंजापन दूर कर बालों को मोटा, घना, लंबा और चमकदार बनाता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurved के health and beauty secret में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ बहुत ही आसान सी रेमेडी जो कि आपके hairgrowth को प्रमोट करती है और आपके बालों के झड़ने की प्रोसेस को रोकती है और आपके बालों को मुलायम और चमकदार बनाने में भी मदद करती है। बहुत ही आसान सी रेमेडी है गाइस। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आज की इस हेल्पफुल वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल SCRIBE करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और ऑल ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियो की notification हमेशा मिलती रहे। इसके अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। सो गाइस, चलिए आज की इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए फ्रेंड मैंने यहाँ पर लिया एक मीडियम साइज़ का onion. अगर आपके बाल ज़्यादा लंबे घने हैं तो आपको यहाँ पर दो onion ले ले लेना है या फिर कोई बड़ा प्याज आप यहाँ पर ले सकते हो। प्याज में प्रचुर मात्रा में सल्फर पाया जाता है। सल्फर का काम हमारे सर के गंजेपन को दूर कर सर पे नए बाल उगाना उगाने का काम करता है। साथ ही ये हेयर फॉल को कंट्रोल करता है, hairgrowth को भी प्रमोट करता है। कई बार सर पर जो गंजापन हो जाता है तो वहाँ पर हेयर फॉलिकल्स ख़त्म हो जाते हैं। तो प्याज जो होता है सर पे नए हेयर फॉलिकल्स को बनाने का काम करता है। जो भी हेयर फॉलिकल्स डेड हो गए हैं उन्हें फिर से एक्टिवेट करता है, जिससे वहाँ से नए बाल आने की संभावना काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। तो इसलिए प्याज हमारे हेयर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। साथ ही इसमें जिंक और फास्फोरस भी पाया जाता है। जिंक और फास्फोरस की कमी से हमारे बाल झड़ने लगते हैं, तो ये हमारे बालों में जिंक और फास्फोरस की कमी को भी पूरा करता है। तो प्याज को हमने जिंजर ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट करके कपड़े की हेल्प से छान लिया है। तो आप भी किसी भी तरह से इसको आ, इसका जो जूस है वो निकाल सकते हो। प्याज का रस साइंटिफिकली प्रूवन है कि ये सर पे, गंजे सर पे नए बाल उगाने में मदद करता है। ये हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है। आपके कई बार हमारे बाल झड़ जाते हैं और दोबारा से बाल नहीं उगते हैं, तो ये झड़े बालों को दोबारा से उगाने में भी मदद करता है। तो हमने यहाँ पर प्याज के रस को स्क्वीज कर लिया है और यहाँ पर पाँच से छः चम्मच हमने प्याज का रस ले लिया है। तो आप अपने बालों की थिकनेस के अकॉर्डिंग ले सकते हो। उसके बाद गाइस हम यहाँ पर ले रहे हैं जैतून का तेल। अगर जैतून का तेल नहीं तो आप आपको यहाँ पर दो चम्मच नारियल का तेल ले लेना है। तो मैं यहाँ पर जैतून का तेल ले रही हूँ। जैतून का तेल में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। साथ ही जैतून का तेल हेयर फॉल को जल्दी से कंट्रोल करने में हेल्प करता है। तो प्याज के साथ अगर आप इसको मिलाकर लगाते हो तो ये हेयर फॉल को और भी जल्दी से कंट्रोल करता है, साथ ही झड़े बालों को और भी जल्दी से उगाता है और hairgrowth को और प्रमोट करता है। तो नेक्स्ट चीज़ गाइस हमने यहाँ पर लिया है एक विटामिन ई कैप्सूल। तो विटामिन ई कैप्सूल मैं यहाँ पर एक ले रही हूँ, आप यहाँ पर दो विटामिन ई कैप्सूल भी ले सकते हो या फिर इसे स्किप कर सकते हो। इसकी जगह पर आप सिर्फ सिर्फ कोकोनट ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल और कैस्टर ऑयल दोनों को मिला सकते हो। तो एक विटामिन ई कैप्सूल हमने यहाँ पर मिक्स कर, विटामिन ई हमारे स्कैल्प को नरिश करता है, हमारे बालों को नरिश करता है, जिससे हमारे बाल स्वस्थ होते हैं।
ये हमारे बालों को पोषण देता है। तो बिल्कुल अच्छे से हमें इसको मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसे किसी स्प्रे बॉटल में भर सकते हो, स्प्रे बॉटल में भर के स्प्रे करके भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अगर आप इस नुस्खे को बनाकर स्टोर करना चाहते हो तो आप इसको एक हफ्ते के लिए फ्रिज में किसी इसी बॉटल में भरकर फ्रिज में एक हफ्ते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं।
लेकिन विंटर में आप इसको एक हफ्ते के लिए स्टोर करें। अगर आप समर में स्टोर करें तो सिर्फ दो या तीन दिनों के लिए ही स्टोर करें।
लेकिन सबसे बेहतर होगा कि आप इसको फ्रेश यूज करें। हो और अगर आपके सर पर गंजापन या alopecia है तो आप इसको वहाँ पर डेली लगाइए। डेली लगाने से वहाँ पर जो भी आपके हेयर फॉलिकल्स डेड हो गए हैं वो जल्दी से एक्टिवेट होंगे और वहाँ से नए बाल आने की संभावना बढ़ जाती है। तो इसीलिए आपको गंजे सर पे और alopecia पे आपको इसको डेली लगाना है। लेकिन गाइज रातों रात नए बाल नहीं आते हैं, ना ही रातों रात बाल लंबे होते हैं, इसलिए आपको दो तीन महीने तक लगातार इस्तेमाल करना है। ज़रूरत हो तो आप इससे ज़्यादा भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है तो हफ्ते में तीन से चार बार आप इसको अपने स्कैल्प पर लगाइए, मसाज कीजिए, आपका हेयर फॉल धीरे धीरे कंट्रोल होने लगेगा। साथ ही झड़े बाल दोबारा से उगने लगेंगे और hairgrowth को भी प्रमोट करता है। अगर आप सिर्फ और सिर्फ hairgrowth के लिए इसका इस्तेमाल करना चाहते हो तो सिर्फ hairgrowth के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। ये आपकी hairgrowth को तेज़ी से प्रमोट करता है, साथ ही बालों को मुलायम बनाने में भी बहुत मदद करता है। साथ ही प्याज हमारे स्कैल्प के डैंड्रफ को भी दूर करता है, खुजली और जुएं जैसी प्रॉब्लम को भी दूर करने में मदद करता है। तो हफ्ते में दो से तीन बार आप इसको अपने स्कैल्प पर मांग कर करके अच्छे से अप्लाई कीजिए, आपके स्कैल्प की सारी प्रॉब्लम दूर होगी, बालों का झड़ना टूटना दूर होगा, बाल लंबे घने होंगे, झड़े बाल दोबारा से उगेंगे और बालों की अच्छी ग्रोथ भी होगी। साथ ही बाल स्वस्थ और चमकदार भी होते हैं। तो मैं आपको एप्लीकेशन दिखा रही हूँ, इस तरह से आपको मांग कर करके इस नुस्खे को अच्छे से अपने स्कैल्प पर अप्लाई करना है।
इसे आप कॉटन की हेल्प से या फिर स्प्रे बॉटल की हेल्प से अपने स्कैल्प पर अच्छे से लगाएं। पूरे स्कैल्प पर अच्छे से होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कहीं पर लगा और कहीं पर नहीं लगा। पूरे स्कैल्प पर अच्छे से आपको इसको अप्लाई करना है।
आधे घंटे के लिए रखना है, आधे घंटे बाद आपको शैम्पू कर लेना है। अगर आप इसको रात में लगा सकते हो तो रात में लगाकर ओवरनाइट छोड़ दीजिए, मॉर्निंग में आप शैम्पू कर सकते हो। तो फ्रेंड ये थी हमारी आज की यूजफुल वीडियो, जिसके इस्तेमाल से आपके बालों के झड़ने टूटने की प्रॉब्लम भी दूर होगी और बाल धीरे धीरे आपके लंबे भी होना शुरू हो जाएंगे। साथ ही ये बालों की थिकनेस को भी इम्प्रूव करता है। अगर आपके बाल पतले हैं, आप अपने बालों को थिक करना चाहते हैं यानी कि घना करना चाहते हो, तो ये आपके बालों को घना करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है। सो गाइज I hope कि आपको आज की यूजफुल वीडियो पसंद आई, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि आपको, आपके लिए हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेकर आएँ। साथ ही आपको इसी तरह से हेयर से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को फटाफट से SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियो की notification हमेशा मिलती रहे और आप हमारी हेल्थ एंड ब्यूटी फैमिली का हिस्सा बन जाएं। इसके अलावा वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है या फिर आप या फिर आपकी स्किन और हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, हम उसका रिप्लाई जरूर करेंगे। वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ SHARE भी कर सकते हैं।
ताकि आपके थ्रू दूसरे लोगों को भी हेल्प मिल सके। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.